हम लोग पढ़ रहे हैं लोकोक्ति, यानी bpsc nibandh और खंड ग। खंड ग का मतलब है सौ अंक और खंड खंड क और ख कितना है? दो सौ अंक। क और ख है दो सौ अंक, तो वेल नोन, यानी कुल आपका तीन सौ अंक। और लाना है एक सौ अस्सी से लेकर के दो सौ बीस आगे जो भी, यानी साठ प्रतिशत अंक लाना है। तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं लोकोक्तियों को और थोड़ा सा समझ लें लोकोक्ति का मतलब क्या है। लोक जीवन में प्रचलित उक्ति। उक्ति का मतलब कथन नहीं, मतलब स्टेटमेंट। लोकोक्ति का मतलब क्या हुआ? लोक जीवन में प्रचलित जो स्टेटमेंट, जो कथन है, जो उक्ति, ये जो प्रचलित उक्ति है, कथन है, ये पूर्ण वाक्य होता है, कंप्लीट सेंटेंस होता है। तो इसका मतलब है कि इसमें दो शब्द है, एक तो लोक जीवन और दूसरा प्रचलित उक्ति, ये दो शब्द है। लोक जीवन का क्या मतलब है? ग्रामीण जीवन है, ग्रामीण जीवन। इसका मतलब जहां श्रम है, संघर्ष है, प्रकृति है, आधारभूत स्थितियां हैं, परिस्थिति है, यानी जो सीधे सीधे अनुभव से संपन्न है, अनुभव है, संवाद है, एक्सचेंज ऑफ आइडियाज है, ये शहरी जीवन में कम होता है। शहर में क्या होता है, दो तरह का जीवन माना जाता है। एक तो अभिजात जीवन माना जाता है या महानगर का जीवन माना जाता है। अभिजात जीवन में क्या होता है कि आपस में संबंध कम होते हैं। इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता है कि आपस में संबंध कम होते हैं, बातचीत कम होती, संवाद कम, क्योंकि इनकी समस्याएं हल हुई रहती है। आर्थिक समस्या क्या रहती है? हाँ, हल हुई रहती है, प्रकृति से कम जुड़ाव होता है। तो यहाँ पर कोई लोकोक्ति नहीं बनती, यहाँ पर लोकोक्ति नहीं बनती है, लोकोक्ति नहीं बनती है। लोकोक्ति कहाँ बनेगी? गांव के जीवन में। हालांकि अब गांव के जीवन में भी नहीं बनेगा, क्योंकि हर जगह मोबाइल आ गया। अब आपस में क्या करते हैं लोग, मोबाइल में ही लगे रहते हैं। तो गांव में भी कहा जाता है कि शहर की नशीली हवाएं गांव को भी भरमा रही हैं। तो गांव में भी अब शहरीकरण होता जा रहा है, तो आपस में संबंध कम है। तो जब संबंध कम है, अनुभव कम है, समस्याएं और समस्याओं का जो आपसी सहयोग के साथ जो निपटाना है वो भी कम है। तो इसलिए अब गांव में भी जो बन चुका सो बन चुका, अब नहीं बनेगी लोकोक्तियां जो हैं, यानी जो लोकोक्ति है वो अब तक जो उपलब्ध हैं, जो उपलब्ध उसके बाद अब नहीं बनने वाली, उसके बाद अब नहीं बनने वाली। जो है एग्जिस्ट कर रही है वही है। तो धीरे धीरे ग्रामीण जीवन भी कैसा होता जा रहा है, शहरी जीवन से प्रभावित होता जा रहा है। एक परिवार में ही पांच छह लोग हैं तो आपस में बात नहीं कर रहे हैं, सबके हाथ में मोबाइल है। तो जब हाथ में मोबाइल है और संपर्क संवाद कम है तो यहाँ भी अनुभव कम होते जाएंगे। जैसे जो शहर में नौकरी कर रहे हैं उनके पास अनुभव किस चीज़ का है? निकले घर से टिफिन लेकर के नौकरी गए, ज़्यादा से ज़्यादा मेट्रो का अनुभव है ना, ऑफिस का अनुभव है, ऑफिस का ही तो अनुभव है। वहीं जितने लोगों से इन्होंने बातचीत किया उसके बाद घर आ गए। इनके पास कोई रीति रिवाज पर्व त्योहार का अनुभव जो गांव से इन्होंने लिया है वही है, नया कुछ नहीं बनता। यानी रीति रिवाज पर्व त्योहार अब धीरे धीरे कैसे होते जा रहे हैं, नकली होते जा रहे हैं। तो ये सब जहाँ रहते हैं वहीं लोकोक्तियों का जन्म होता है। और दूसरी खासियत ये है कि सदियों से जो प्राप्त अनुभव निष्कर्ष है, अनुभव निष्कर्ष एक दिन में नहीं बनता। ये कोई केमिकल रिएक्शन नहीं है कि जी बटन दबाया और लोकोक्तियों का निर्माण। तो सदियों से जो प्राप्त अनुभव निष्कर्ष है वही कम शब्दों में प्राप्त अनुभव का मतलब कई सारे सामाजिक अनुभव होंगे, सामाजिक अनुभव होंगे, कई सारे मनोवैज्ञानिक संदर्भों में भी अनुभव होंगे, मनोवैज्ञानिक होंगे, कई सारे आर्थिक अनुभव भी होंगे। सब पे बनेगा, लोकोक्तियां सब पे बनेंगे। कई सारे भौगोलिक अनुभव भी होंगे, भौगोलिक अनुभव होंगे। तो बहुत तरह के धार्मिक सांस्कृतिक अनुभव होंगे, रीति रिवाजों के अनुभव होंगे। ये जो सदियों से प्राप्त अनुभव है और इसमें जो सत्यता नजर आई लोगों को, यानी एक औसत सत्य बना रहता है, पूर्ण सत्य तो नहीं होता लेकिन औसत सत्य बना रहता है, उसी को हम क्या कहते हैं? लोकोक्ति कहते हैं। यानी अगर हम संक्षेप में कहें, नोट कर लिया, यदि हम आगे बढ़ें, यदि हम संक्षेप में कहें कि लोकोक्ति में है क्या, लोकोक्ति की विशेषता क्या है, यानी लोकोक्ति क्या है, क्यों है, कहाँ है, कब है, कैसे, किस भाषा में और अभिव्यक्ति कैसे, ये सब कुछ सवाल समझने पड़ेंगे। अभिव्यक्ति कैसे और इसका प्रभाव कैसा, इफेक्ट कैसा, इन सब चीज़ों को समझ लेते हैं कि लोकोक्ति क्या है, क्यों है, कहाँ है, कब है, कैसे है, किस लैंग्वेज में है और इसका, इसकी अभिव्यक्ति कैसी है। तो सबसे पहले समझिए कि किस भाषा में होगा। तो ये भाषा हमेशा कैसा होगा? लोक भाषा। लोकोक्ति जो है अभिजात्य भाषा में संभव नहीं है। लोकोक्ति हमेशा किस भाषा में है? लोक भाषा में, यानी ग्रामीण भाषा में, यानी बोली में है। बोलियों में लोकोक्तियां मिलेंगी। कुछ बोली प्राइमरी स्टेज है भाषा का, यानी बोली का ही एडवांस स्टेज क्या है?
सर भाषा और बोली।
भाषा है। यानी बोली, बोली ही जो क्षेत्रीय स्तर पर है, जो व्याकरण बनता हुआ है, बनता हुआ, अभी व्याकरण पूरा बना नहीं, व्याकरण बनता हुआ, और आप कह सकते हैं प्रारंभिक अवस्था भाषा, भाषा। जैसे बचपन प्रारंभिक अवस्था है युवा अवस्था की, तो वैसे ही ये भाषा का बचपना है, है ना, तो प्रारंभिक अवस्था है भाषा की, जो क्षेत्रीय विशेषताओं के साथ है और व्याकरण निर्मित हो रहा है, इसको बोली कहते हैं। और यही बोली धीरे धीरे ग्रामर के साथ और थोड़ा साहित्यिक विकास होगा तो क्या बन जाएगी, भाषा बन जाएगी। तो हमारी लोकोक्तियां किस भाषा में है? लोक भाषा में। और चूंकि आप बिहार से जुड़े हैं, खंड ग जो आपसे पूछा जा रहा है तो तीन भाषाओं में आपसे पूछा जाएगा। मगही में पूछा जाएगा, भोजपुरी में पूछा जाएगा और मैथिली में पूछा जाएगा। इसके साथ साथ अंगिका में पूछा जाएगा, या फिर भाषा का स्वभाव मिश्रित होता है तो मिश्रित रूप में भी पूछा जाएगा। तो ये सब आपसे प्रश्न जो पूछे जाएंगे, यानी चार जो प्रश्न पूछे जाएंगे, पहला प्रश्न मगही, दूसरा, तीसरा और इससे कुछ मिश्रित चौथा, चार प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे खंड ग में। सामान्यतः जो वहाँ की बोलियां हैं उसमें पूछी जाएंगी। तो लोकोक्ति किस भाषा में संभव है? लोक भाषा में। ये अभिजात भाषा में संभव नहीं है। और ये लोक भाषा में जो लोकोक्तियां हैं वो वहाँ की जो जन चेतना के जो रचनाकार हैं इनके यहाँ मिलेगा, जैसे नागार्जुन के यहाँ मिलेगा। वो लोग प्रश्न कहाँ से उठाएंगे? नागार्जुन की कुछ रचनाओं में लोकोक्तियां मिलेंगी, लोकोक्तियां रेणु की रचनाओं में मिलेंगी, शिवपूजन सहाय की रचनाओं में मिलेंगी, भिखारी ठाकुर के यहाँ मिलेगा। नहीं, यानी अलग अलग लोग जो हैं, लोक जीवन में जो लोग हैं वहीं पर लोकोक्तियां मिलेंगी और उसी में से क्वेश्चन उठाएंगे। कुछ जो प्रचलित चीजें हैं उसमें से सवाल बनेंगे। तो इसकी अभिव्यक्ति और इम्पैक्ट कैसा होता है, तो आप जानिए कि लोकोक्तियां सामान्यतः किस गुण, किस कैरेक्टरिस्टिक या कहिए कि इसका जो अभिव्यक्ति पक्ष है, अभिव्यक्ति जो है वो होता कैसा है। सामान्यतः लोकोक्तियां व्यंग्यधर्मी होती हैं, व्यंग्यधर्मी होती यानी लोकोक्तियां किस भाषा में है? लोक जीवन वाली भाषा में, अभिजात भाषा में नहीं बनती, इसलिए उसका नाम भी है लोक जीवन में प्रचलित उक्ति। और ये इसका नेचर कैसा होता है? व्यंग कहीं ना कहीं होता है उसमें, व्यंगधर्मी होता है, व्यंग होता है इसमें, हास परिहास भी हो सकता है।
तीसरा, अभिधात्मक नहीं होता, अभिधात्मक नहीं होता। अभिधात्मक मतलब सरल स्टेटमेंट नहीं होता, सरल अर्थ नहीं होता इसका, इसका सरल अर्थ नहीं होता। सदैव कैसा होता है? विशेष अर्थ होता है, विशेष अर्थ। लोकोक्तियां हमेशा व्यंगधर्मी होती हैं, हास्य परिहास शामिल हो सकता है उसमें, सरल स्टेटमेंट नहीं होता है, उसमें कोई ना कोई विशेष अर्थ होता है। इसका कहने का मतलब है कि ये लक्षणा और व्यंजना में ही होती है, व्यंजना में होता है। इसमें हो सकता है कि वचन वक्रता शामिल हो सकता है कि उपालंभ शामिल हो, उपालंभ शामिल हो इसमें लोकोक्तियों में, जिसको कहा जाए कि भाई वाग विदग्धता भी शामिल है। ये सब सूरदास के यहाँ जो शब्द मिलते हैं लोकोक्तियों में भी मिलेंगे। लोकोक्तियों का जो इम्पैक्ट होगा, यानी लोकोक्तियां जो है लोक भाषा में कुछ न कुछ व्यंग को, कुछ न कुछ हास परिहास को, विशेष अर्थ को लक्षण और व्यंजना में, वक्र वचन को, हो सकता है उपालंभ मतलब उलाहना, शिकायत का भी कुछ भाव हो, ये सब का मिश्रित भाव हो सकता है। कुछ कटु वचन हो सकते हैं, कुछ उसमें सुधारात्मक भी हो सकता है, सुधार के लिए होगा, सुधार के लिए होगा। यानी कुछ न कुछ ऐसा निहितार्थ होगा जो सीधे सीधे समझ में ना आए, कहना कुछ, इम्पैक्ट किसी और पर कुछ। तो इस तरह से लोकोक्तियां चूंकि और कम शब्द लेती, कम शब्द में गहरे भाव को व्यक्त करती हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि सत्य को, यथार्थ को व्यक्त करती। ये सत्य कैसा होता है? औसत सत्य को व्यक्त करती है। पूर्ण सत्य नहीं भी हो सकता, पूर्ण सत्य कई बार इस पर क्वेश्चन मार्क आप लगा सकते हैं। यानी लोकोक्तियां जो है वो एवरेज ट्रुथ को व्यक्त करती है, औसत सत्य को। औसत सत्य क्यों व्यक्त करती है? क्योंकि जो अनुभव होता है, अनुभव कई सारे लोगों का है, बहुत सारे लोगों का है, और इस अनुभव निष्कर्ष में उनको जो लगता है कि ये सही है उसको वो व्यक्त करती हैं। पूर्ण सत्य इसलिए नहीं व्यक्त करती क्योंकि आप जानते हैं कि महावीर स्वामी ने कहा था कि सत्य के तो अनेक एंगल हैं, अनेकांतवाद कहा।
पूर्ण सत्य क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि परिस्थिति सबकी अलग अलग होती है, परिस्थिति भिन्न होती है, लिंग के आधार पर भी भिन्नता हो सकती है, अनुभव के आधार पर भी भिन्नता हो सकती है, क्षण के आधार पर भी भिन्नता हो सकती है, और परिस्थितियों में कई सारे सामाजिक, आर्थिक कई सारे रूप होते हैं, बहुत सारी परिस्थितियां, और समय का भी संदर्भ हो सकता है। हो सकता है कोई दसवीं सदी से भिन्न परिस्थिति आ गई है, है ना, परिस्थिति भिन्न हो गई। तो लोकोक्ति जो है कैसे सत्य को व्यक्त करती है? औसत सत्य को व्यक्त करती है। क्योंकि पूर्ण सत्य की कोई अवधारणा वैसी होती नहीं है, क्योंकि हर व्यक्ति के लिए कुछ न कुछ अलग अनुभव, क्षण, परिस्थितियां अलग अलग हो सकते हैं, समय, संदर्भ, समस्याएं भी अलग हो सकती हैं। तो ये एक एवरेज ट्रूथ को व्यक्त करती हैं, और ये जो औसत सत्य है वो शाश्वत रूप से शाश्वत प्रकृति का हो सकता है, प्रकृति का हो सकता है, और ये विश्वसनीय भी होती है, विश्वसनीय भी है। क्यों विश्वसनीय है, क्यों औसत सत्य है? क्योंकि एक दो दिनों का नहीं है ये, और एक दो आदमी का नहीं है, ये मिस्टर ए का नहीं है, ए से जेड तक जो लोग व्यक्ति हैं, जो समाज के हैं, जो ग्रामीण जीवन के हैं, उस औसत सत्य को सदियों से जो निष्कर्ष निकला है उसी निष्कर्ष को वो व्यक्त करती है, और लोक अनुभव से जुड़ा हुआ निष्कर्ष है। तो ये है लोकोक्तियों का मिजाज, यानी लोक जीवन में, लोक परिवेश में, लोक प्रकृति में, लोक भाषा में, लोक संस्कृति में, लोक चिंतन में, लोक धर्म में, लोक रीति रिवाज में जो अनुभव सत्य मिला है, उसी अनुभव सत्य को LOKOKTIYAN व्यक्त करती हैं अपने औसत सत्य के साथ। ठीक है, और इसी पर आपको कितना लिखना है? आठ सौ शब्द का एक निबंध लिखना है, और एक घंटे में लिखना है, और सौ अंकों का है। चूंकि तीन सौ अंक के लिए तीन घंटे मिले, एक निबंध के लिए कितना मिला है? एक घंटा मिला है, यानी साठ मिनट मिला है। साठ मिनट में कम से कम दस मिनट आप प्रारूप बनाने में खर्च करेंगे, अपना जो प्रारूप बनाएंगे, और पचास मिनट लिखेंगे। पचास मिनट लिखना है। पचास मिनट में आपको कितना लिखना है? करीब सात सौ आठ सौ शब्द लिखना है, और दस मिनट का प्रारूप बनाएंगे। हम लोग पहले सरल सरल, यानी अब तक हम लोग इकसठ पढ़ चुके थे, नहीं साठ पढ़ चुके थे, एक साठवां पढ़ी, साठ हम लोग पढ़ चुके थे।